नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है न्यूज़क्लिक के शो Daily राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। RTI अधिनियम का सोलहवां साल, निष्क्रिय आयोग, नहीं निपटाया जा रहा है बकाया काम। महिलाओं के साथ पुलिस हिरासत में यौन शोषण के खिलाफ नागरिक संगठनों का दिल्ली पुलिस मुख्यालय के बाहर प्रदर्शन। Madhya Pradesh में पिछले एक हफ्ते में अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा के छह मामले। Tamil Nadu निकाय चुनाव, जीत की राह पर डीएमके, एआईएडीएमके को झटका। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में 24 घंटों में 15,000 से ज्यादा नए मामले, 226 मरीजों की मौत। 12 अक्टूबर को RTI अधिनियम 2005 के 16 साल पूरे हो गए हैं। इस कानून ने लाखों नागरिकों को जानकारी पाने और सरकार को जवाबदेह ठहराने का अधिकार दिया है। इस अधिनियम की धारा 3 में कहा गया है, इस अधिनियम के प्रावधानों के तहत सभी नागरिकों को सूचना का अधिकार होगा, मगर इस विभाग का काम निष्क्रिय होता दिख रहा है। सरकार में पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा देने को लेकर काम कर रहे एक नागरिक समूह सतर्क नागरिक संगठन की ओर से तैयार की गई भारत में सूचना आयोगों के प्रदर्शन पर रिपोर्ट कार्ड 2021 नामक रिपोर्ट में भारत के सभी 29 आयोगों के प्रदर्शन की जांच पड़ताल की गई है। इसमें आयोगों की ओर से पंजीकृत और निपटाई गई हैं अपीलों और शिकायतों की संख्या, लंबित मामलों की संख्या, हर एक आयोग में दायर अपील, शिकायत के निपटने के लिए अनुमति का इंतजार का समय, आयोगों की ओर से दंडित मामलों के अतिक्रमण की आवृत्ति और पारदर्शिता के सिलसिले में उनके काम शामिल हैं। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि महामारी ने स्वास्थ्य सुविधाओं के लिहाजा से अस्पताल के बिस्तरों, जरूरी दवाओं और वेंटिलेटर जैसे चिकित्सा उपकरणों की उपलब्धता पर सटीक और आसानी से उपलब्ध जानकारी की तत्काल जरूरत पर रोशनी डाली है। इन हालात ने सरकारों की तरफ से घोषित राहत उपायों और जहां-जहां जनता का पैसा महामारी से निपटने के प्रयासों में खर्च किया जा रहा है, उनसे जुड़ी सूचना के प्रसार की अहमियत को रेखांकित किया गया है। लखीमपुर में किसानों की मौत के खिलाफ हुए प्रदर्शन के दौरान गिरफ्तार हुई महिलाओं ने दिल्ली पुलिस पर हिरासत के दौरान यौन शोषण का आरोप लगाते हुए दिल्ली पुलिस मुख्यालय के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। इस विरोध प्रदर्शन का आह्वान महिला संगठन, नागरिक संगठन और छात्र संगठनों ने किया था। आपको बता दें कि लंबे समय से दिल्ली पुलिस पर प्रदर्शन के दौरान हिंसा, यौन हिंसा के आरोप लगते रहे हैं। पिछले एक हफ्ते में Madhya Pradesh में अल्पसंख्यक वर्ग के ने लोगों के खिलाफ हिंसा के छह मामले सामने आए हैं, जिनमें से दो इंदौर में और दंतिया, खांडवा, नीमच और झाबुआ में एक-एक मामले सामने आए हैं। रविवार को इंदौर में कथित तौर पर अपने कॉलेज में गरबा नाइट में शामिल होने की वजह से चार मुसलमान युवकों को जेल में डाल दिया गया। वहीं शनिवार को कथित तौर पर एक मुस्लिम परिवार पर हमला किया गया क्योंकि वह अपना गांव नहीं छोड़कर जा रहे थे। इस गांव में हिंदुओं की बहुसंख्यक आबादी है।
दतिया में ईसाई समुदाय के 10 लोगों पर हमला किया गया। झबुआ में एक दक्षिणपंथी हिंदू संगठन ने एक चर्च को ध्वस्त करने की धमकी दी। वहीं खांडवा में एक मुसलमान युवक पर कॉलेज के अंदर उसके धर्म की वजह से हमला किया गया और नीमच में 2 और 3 अक्टूबर को रात को एक दरगाह पर हमला किया गया। इन सभी मामलों में अल्पसंख्यक समुदाय के ही कुल 19 लोगों पर मामले दर्ज किए गए और 12 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। Tamil Nadu में सत्तारूढ़ पार्टी डीएमके को 9 जिलों में स्थानीय निकाय चुनावों में जीत मिलती दिख रही है, जिसके लिए दो चरणों में 6 और 9 अक्टूबर को मतदान हुआ था। दो चरणों के मतदान की मतगणना मंगलवार सुबह शुरू हुई। विपक्षी दल एआईडीएमके को झटका लगा है। मतगणना रुझानों के अनुसार मुख्य विपक्षी पार्टी कई जगहों पर सत्तारूढ़ डीएमके से पीछे है। डीएमके 140 पंचायत वार्डों में से कम से कम 88 सीटों पर एआईएडीएमके से आगे है, जबकि विपक्षी दल दो सीटों पर बढ़त बनाए हुए है। आपको बता दें कि 6 अक्टूबर को उनतालीस यूनियन में मतदान हुआ था, जबकि शेष 35 यूनियन में 9 अक्टूबर को कांचीपुरम, चेंगलपट्टू, वेल्लोर, रानीपेट, तिरुपथूर, विल्लुपुरम, कलाकुरिची, तिरुनेलवेली और तेनकासी जिलों में मतदान हुआ। राज्य में 140 जिला पंचायत वार्ड सदस्यों, चौहत्तर पंचायत यूनियन, एक हज़ार तीन सौ इक्यासी पंचायत यूनियन वार्ड सदस्यों, 2901 ग्राम पंचायत अध्यक्षों और बाईस हज़ार पाँच सौ इक्यासी ग्राम पंचायत वार्ड पार्षदों सहित सत्ताईस हज़ार तीन पदों को भरने के लिए चुनाव हुए। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 13 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 15,000 से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं और 226 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 22,000 से ज्यादा मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में करीब 7,200 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चालीस लाख से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख इक्यावन हज़ार से ज़्यादा लोग की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ तैंतीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर लगभग दो लाख सात हज़ार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब छियानवे करोड़ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से 50 लाख से ज़्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। वहीं भारत की सेंट्रल ड्रग अथॉरिटी के एक विशेषज्ञ पैनल ने 2 से 18 साल के बच्चों के लिए भारत बायोटेक की कोवैक्सीन के आपात इस्तेमाल का सुझाव दिया है। यह सुझाव drugs controller general of India को भेज दिए गए। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।